हलो फ्रेंज वेलकों बैक टू मैं चानल आज हम बनाने जा रहे हैं चार्डव मसाला यह बहुत ही टीस्टी रेशिप और यह बहुत इसली बन जाती है वो भी बहुत ही कम इंग्रीडियंट के साथ जो हमारे घर में बहुत ही इसली एवेलेबल होते हैं इस लेसीपी का एक एडवांटेक्ट यह भी है कि आप इसको एयर टाइट बाउल या जार में 6 मेनी तक स्चोर करके आराम से रख सकते हैं और इसका यूज कर सकते हैं तो चलिए बनाना शू करते हैं तो उसके इंग्रीडियंस कुछ इस तरह से होंगे 50 ग्राम धनिया 50 ग्राम नमग 2 चमच राई 100 ग्राम काला नमग 1 चुथाई चमच हींग 2 चमच पोधीने का पिसा हुआ पाउडर 50 ग्राम जीरा यह 10 ग्राम टाट्रिक एसेड या इसे हम टाट्री भी बोलते हैं 25 ग्राम काली मिर्च आप चाहें तो साबुत या पिसीवी कैसी भी ले सकते हैं 25 ग्राम आमचूर पाउडर 50 ग्राम लाल मिर्च आप चाहें तो इसकी जंगा साबुत मिर्च का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब हम साबुत धनिये को, राई को, पुदीने को, जीरे को और काली मिर्च और लाल मिर्च यदि ये पिसी हुई नहीं है, साबुत मिर्च है तो इन सब को एक कड़ाई में लेके हलका सा दो मिनिट के लिए भून लेंगे अब यह मैंने इक कड़ाई में यह सारे जो मैंने इंग्रीडियंट्स आपको बताये थे इनको डाल ले आए और हम इनको बस गरम करने लाइक ताकि अच्छे से पिस जाए इतना भून लेंगे मेरी मिर्च पिसी हुई थी इसलिए मैंने मिर्च नहीं अड़ करीं अगर आपकी मिर्च नहीं है तो आप मिर्च भी मेंनेों एडर कर दीजेए हमें इसको हलका ही बुं़ना है। अब हमारे मसाले बुनके रडी हो चुके हैं। अब हम इसको थंडा करने के लिए रख देते हैं। और जब यह थंडा हो जाएगा, हम इसको और अपने बाकी के सारे अं'! मिक्सर जार में डाल कर पीस लेंगे। अब हम इसको जाल गड़ाई में साथ अब हम इसको को ने सब्सक्राइब भूने V चाहरे आपे हम हमें साथ आपके आपके पीस लेंगे अब हम इसम आपकी ने सांपरी कुछ हमें साल कि मिल्कुल बारीक पिसे नहीं है यह देखिए मैंने ग्राइंडर जार ले लिया है अब मैं अपने जो सारे भूनेवा मसाले ते सबसे पहले वो अड़ कर रही हूं इसमें अब मैं जो बाकी के मसाले हैं वो भी आड़ कर देती हूं हींग काला नमक राई सफेद नमक, अब हम इसमें टाट्री आड़ कर रहे हैं, अब हम सारे मसालों को फाइनली ग्राइन कर लेंगे, हमारा मसाला तो पिश चुका है, अब हम इस तरह से एक न्यूस पेपर प्लेस कर लेंगे, और उसके उपर कोई भी ट्रे या फिर प्लेट रखे, अब हम मसाले को चान लेंगे, ता कि मसाला आए, वो बिल्कुल फाइन मसाला हो, देखे इस तरह से थोड़ा-थोड़ा मसाला निकालके चान लेंगे, जो मोटा मसाला उपर बच जाएगा, उसे हम दुबार से मिक्सी में ग्राइंड करके फिर से चान लेंगे, देखे, हम इसको इसको इस मिक्स कर लूँगी वैसे तो यह चाट मसाला इजीली बजार में मिल राता है पर हम इसको घर पर इसलिए बना रहे हैं ताकि आपको अगर इसमें नमक मिर्च कम जादा करना हो इसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बना सकते हैं दूसरा यह बिल्कुल प्यॉर बनेगा यह बिल्कुल प्यॉर मसाले यूज हुए है यह देखिए हमारा चाट मसाला बनके रेडी है यह बहुत ही टेस्टी है आप इसको जरूर ट्राइ करेगा और यह बहुत ही असान भी है बनाना सो प्लीज लाइक माई वीडियो और सब्सक्राइब तो माई चैनल और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूद है और कमेट में मुझे जरूर बताए कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी थैंक यू